हेलो स्टूडन्ट्स, वेलकम टू एवी एज्योकेशनल चैनल आजे आपड़े दोरण अग्यार बार माटे अंग्रेजी ग्रामर मां एक नवो पोईंट श्वरू करवा जही रहिया छिये आगणना वीडियोज मां आपड़े घणा बदा पोईंट्स सिख्या आजे आवीडियो मां अग्यार बार माटे जेने खुबज महत्वनू पोईंट कई सकाई ए पोईंट आजे आपड़े शिख्यवा जही रहिया छिये पोईंटनू नाम छे डाइरेक्ट इनडाइरेक्ट स्पेच जेमां आजे आपड़े लेक्चर वन शरू करवा जही रहिया छिये तो विदियार्थी मित्रों मोटा भाग ना विदियार्थीवो ना मनमा एव एक डर चे साटूल के डायरेक्ट इन्डायरेक्ट खुब अगरू छे, पण हक्यकत ए छे के डायरेक्ट इन्डायरेक्ट अगरू नथी, बोडनी परिक्षा मां तमने चार मार्क्समा आनू एक डायलोग पुछाई छे, जे डाइलोग डाइरेक्ट स्पीच मां आपेलो होई छे अने एने तमारे इनडाइरेक्ट स्पीच मां चेंज करवानों होई एटले के फेरववानों होई छे तो आ डायरेक्ट इनडायरेक्ट एकदम सेलो छे एमा जेकाई फेरफारो करवा ना छे ए फेरफारो ना जे नियमों छे ए तमें याद राखिलियो एटले सरड ताथी कोईपन डायलोग ने कोईपन वाक्य ने तमें सरड ताथी इनडाइरेक्ट स्पीच मां फेरवी सक्सो तो आजे आपने पेला लेक्चर मां सवप्रथम डाइरेक्ट स्पीच एटले सूं अने इन्डाइरेक्ट स्पीच एटले सूं एनी चर्चा करी सूं पछी डाइरेक्ट स्पीच ना वाक्य ने इन्डाइरेक्ट मा बदलती वक्ते इन्डाइरेक्ट मा फेरवती वक्ते कई-कई बाबतो मा फेरफार थाई केवा फेरफार हो थाई एनी चर्चा करीशू आ लेक्चर मा आजे आपड़े तो सव प्रथन डाइरेक्ट स्पीच एटले प्रतियक्ष कथन प्रतियक्ष एटले के नजर सामे होई तेवू सामनियरी ते बे व्यक्ति वच्चे थयली वात चीत ने कोईपण जातना फेरफार वी ना अउत्रण चीहन मा रजू करवामा आवे तेने डाइरेक्ट स्पीच कहे छे एटले के बे व्यक्ति वच्चे जे वात चीत थय होई एमनी वच्चे जे वात थय एवात ने अउत्रण चीन मा रजू करवामा आवे छे एमा कोईपण प्रकार नो फेरफार करवामा आवतो नथी ए वाक्यने ए कथन ने डाइरेक्ट स्पीच कहे वाई एविजरी ते इनडाइरेक्ट स्पीच कोने के वाई तो इनडाइरेक्ट स्पीच येटले परोक्ष कथन बे व्यक्ति वच्चे थय येली वात चीत ने कोई त्रीजी व्यक्ति ज्यारे पोताना सब्दों मा रजू करे तेने इनडाइरेक्ट स्पीच के वाई बन्ने वचे आटलो डिफरंस छे डाइरेक्ट स्पीच मा ए बे व्यक्ति वचे जे वात थाई वोई एमा एक पण शब्द मा फेर्फार करवा मा आउतो न थी ए डाइरेक्ट स्पीच अने इनडाइयरेक्ट स्पीच मा बेव्यक्तिव चे जे वाद्चित ठेई वोई एने त्रीजीव्यक्ति पोताना सब्दो मा रजू करेछे एडेले के एमा एक केटलाक फेरफारो करेछे अमूक शब्दो मा एक चेंज करेछे फेरफार करेछे दखला तरीक है शर्वन्नाम बदली जाई, वाक्यानों काल, टेंस बदली जाई, आ बदा फेरफारो छे, पछ इस्थर दर्षक के शमै दर्षक शब्द हों Knowledge buen तो आपणे पुए पुए पन डाइरेक्ट स्पीच ना वाकिय ने इनडाइरेक्ट स्पीच माँ बदली है त्यारे आवा फेर्भारों करवाना होई छे ये निचर्चा आगड़ाउशे आगड़ अवे डाइरेक्ट इनडाइरेक्ट स्पीच मा जे सेंटेंस होई येमा अलग-अलग पाल्ट होई अलग-अलग भाग होई तो ए दरेक भागने आपड़े नीचेना नाम्थी ओडख्षु ए नाम्थी ओडखाई छे टुकमा येमा सव प्रथम बोलनार अवे डाइलोग छे एटले बोलनार अने सांबढ़नार आतो होई अज तो बोलनार ने रिपोल्टर के वाई डाइरेक्ट इनडाइरेक्ट नी लेंगवेज मां सांबढ़नार ने लिसनर के वाई एन इनडाइरेक्ट ओबजेक्ट पन के वाम आवे छे त्यार पछी क्रियापद अवे बोलनार व्यक्ती सांबढ़नार ने काई केसे एटले बोलनार औने सांबढ़नार नी वच्चे आ क्रियापद आउसे येने रिपोल्टिंग वर्ब केवाई आटलू इन्वल्टेड को मानी बार होई बोलनार, साम्बडनार औने reporting वर अवे बोलनार व्यक्ती, साम्बडनार व्यक्ती ने जह वात केतो होई ए अउतरन चिनमा आपेल होई ए वाक्यँ जने आपणे reported speech ना नाम्ती पोडक्षू तो आरिते डाइरेक्ट स्पीच ना वाक्यमा आवा चार भाग होई शे पेलो भाग छे बोलनार जेने आपड़े रिपोल्टर केशू बी जो भाग छे सामबडनार जेने आपड़े लिसनर केशू त्री जो भाग छे क्रियापद जहने आपड़े रिपोल्टिंग वर्ब केशू जो बराबर याद राग जो के वाक्य मा आवतु क्रियापद न थिया पन इन्वल्टेड कोमा मा आपेलू जे वाक्य छे येनी बार जे बोलनार शामबडनार आइपा होई यनि साथे जे करिया पद वपराई failed, told, आब दा यने रिपोल्टिंग verb केवाई औने वाक्य अउत्रण चिन मा जे होई यने reported speech केवाई यार पथी अवे डाइरेक्ट स्पीच ना वाक्य ने इन्डाइरेक्ट स्पीच मा फेरा ऊती वक्त आउत्रन चिन्घ मा आपेल वाक्या मा त्रण बाबतो मा फेरफार थाई छे, जे नीचे मुझब छे। बराबर याद राग जो आ फेरफारों फक्त अउत्रण चिन मा जे वाक्या आई पुहोई एमा ज करवाना छे तमने जे डायलोग आपेलो होई परिक्षामा एमा बोलनार, सामबलनार अने रिपोल्टिंग वर्ब आमा तमारे फेरफार करवाना थाई एन नियमों भुद्धा छे आपड़े एक एक वाक्या प्रकार लेता जाशू अने येमा एनी चर्चा करी शे आणके आमा विधान वाक्यों आउशे, प्रशनार्थ वाक्यों आउशे, उदगार वाक्यों आउशे, आगनार्थ वाक्यों आउशे, औने सुभेचा दर्शक एटले के आप पांच प्रकार्ना वाक्यों नू मिश्रण ए डायलोग मा होई छे तो inverted, एटले के बोलनार व्यक्ती जे बाबत रजू करेशे ते वाक्यों एटले के आउत्रन चिहन मा होई तो आउत्रन चिहन मा जे वाक्यों आप पेलो होई एमा कुल तरण बाबतों मा फेरफार थाई पेलो फेरफार शर्वनाम मा थता फेरफारो एटले के वाक्यों मा जेटला शर्वनामों आईपा होई एमा फेरफार थाई बिजो फेरफार छे क्रियापद मा थता फेरफारो तो वाक्यों मा एक के एक करता वधारे क्रियापदों आईपा होई तो एमा फेरफार थाई एमा आपड़े फेरफार करवो पड़े तो आरीते डाइरेक्ट स्पीच ना वाक्या ने आपड़े इंडाइरेक्ट स्पीच मा बदल सु त्यारे अउत्रण चिन मा जे वाक्या आपेलो हसे एमा आपड़े आ त्रण बाबतों मा फेरफार करवो पड़े सर्वनम मा, ग्रियापद मा, अने समय दर्षक के स्थर दर्षक शब्दों आ सिवाई ना जे शब्दों आपेला होई, एमा आपड़े कोई प्रकार नो फेर्फार करवानों नथी ए सब्दों यथावत, एतले के डाइरेक्ट स्पीज मा, जे वो सब्द होई, एवाज इन डाइरेक्ट स्पीज मा, मुंकी द्यवानों हवे, शव प्रथम, आपड़े सर्वनामों मा, फ्रता फेर्फार ए, सिखिशौं केवा प्रकारना फेरफार हो थाई, कई रिते फेरफार हो थाई, कया सर्वनाम मा फेरफार थाई, कया सर्वनाम मा न थाई आ बदू व्यवस्थित आयां कमे सिखी सक्सो एमा सवथी पेला जो डाइरेक्ट स्पेच ना वाक्यमा प्रत्थम पुरुष्णा सर्वनामो आपेल होई तो तेमनो फेरफार बोलनार मुझब करबो पिला पुरुष्णा सर्वनामो अब पिला पुरुष्णा सर्वनामो मा I, Me, My, Mine अने Myself आ एक वचन ना शे एवी रिते बहु वचन ना पुण आवी शके के वी, अस, अवर, अवर्स अने अवर्सेल वुजब तो आरिते पेलो पुरूस होई तो एनो फेरफार बोलनार मुझब आपणे करवानों छे अवे इबोलनार मुझब फेरफार केम थाई? इ आपणे एक एक वाक्य प्रकार लेशू त्यारे डीप मा उंडान पुर्वक आपणे इनी चर्चा करीशू त्यार पछी बिजू छे के जो डाइरेक्ट स्पीच ना वाक्य मा बिजा पुरूसना सर्वनामों आपणेल होई तो तेमनो फेरफार सामबलनार मुझब करवो बिजा पुरुष्णा सर्वनामों छे यू, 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 यूर, यूर्स, यूर्सेल्फ अने यूर्सेल्फ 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 य मुझब करवानों छे कणके बोलनार अने सामभडनार आप बनने तो डायलोग में हसे एटले ए मुझब आपड़े फेरफार करवानों थाई त्यार पछी त्रीजू छे के जो डायरेक्ट स्पीच ना वाक्य मा त्रीजा पुरुषना शर्वनामों आपेल होई तो तेमा फेरफार ना करवो इतले के जे होई इनु इमुकी देवान। आया त्रीजा पुरूस ना एक वचन ना बहु वचन ना बद्धा शर्वना मों आपेला छे। के he, him, his, his, himself, she, her, her, hers, herself, it, its, itself, they, them, their, their, themselves, तो अवे सव्थी वधारे सर्वना मों त्रीजा पुरूस मां छे। अने, सारी वाते शेक, आपड़े यहमा तो फेरफार करवानों नथी, फक्त पेला, अने, बीजा पुरूस ना सर्वनामों मां जा आपड़े फेरफार करवानों छे, जे, दरेक मां 10-10, 10 पेला पुरूस मां आउसे, 10 बीजा पुरूस मां, एटले, ही 20 मां फेरफार थाई, आ त्रीजा पुरूस मां 20 सर्वनाम छे, यहमा फेरफार नहीं थाई, तो आ रिते, सर्वनामों मां आपड़े आ प्रमाने फेरफार करवानों छे, टुक मां, त्यार पछी, एक सरस मजानों, अहीं में चाल्ट रजू कई रोशे, कि डाइरेक्ट स्पीच मां जो आवू सर अवे हैं, दखला तरिखे, आए अनने यू, आयू एटले के एक वचनमा वपरादु यू, करता तरिखे आणों उपयोग्ठियों होई, एटले के करता तरीखे जो आय आपेलू होई, अथ वातों एक वचनमा यू आपेलू होई, तो एने इनडायरेक्ट मां बदलो, त् अथवाशी आ बे माथी एक जावे जो बोल नार पुलिंग होई एटले के पुरूश होई तो ही आवशे स्त्रीलिंग एटले के जो स्त्री होई तो शी आवशे आ बेसी वाई त्री जू आवेद नहीं आई अने एक वच्चन ना यूना बदले आपणे आ रिते फेर फार करवान था से मानिल यूके वाक्यमा डायरेक्ट स्पीच ना वाक्यमा तमने सर्व नाम आय आय पुशे एटले तमारे बोल नार जो वनूग बे बोल नार कोण शे तो कि ये राम एटले के छोकरोप पुलिंग नाम थियू तो इया आय ना बदले ही आवे बोलनार सी ता तो इस्त्रिलिंग नाम थिए तो आई ना बडले सी आवे एवी रिते यू आईपू होई त्यारे पन बोलनार जोहिले बानू पुरुष्छे के स्त्री शे इप्रमाणे ही केशी मुकी देवानू त्यार पछी मी अने यू आब अने कर्म विभक्तिना सर्व नामो छे एटले इक कर्म तरिखे वप्राई तो मी अने यू आब एमाथी कोई एक आपेलू होई त्यारे बोलनार ब्रमाणे हीम अथवा हर मुकवानू पुलिंग होई तो हीम स्त्रीलिंग होई तो हर एटले के बोलनार जो पुलिंग पुरुष होई तो मी के यू ना बदले हीम मुकवानू स्त्रीलिंग स्त्री होई बोलनार तो हर मुकवानू त्यार पछी माई अने योर आजे सर्वनामों हमना आगड लिस्ट माँ आईवा ता ये बद्धा जावे शे माई अने योर आ सबंधक विबक्तिना सर्वनामों छे तो एना बडले इंडाइरेक्ट स्पीच माँ हीज अथवा हर आवसे बोलनार पुरूस होई तो हीज बोलनार स्त्री होई तो हर पछी वाकियमा माई आईपू होई कियोर आईपू होई या तमारे हीज के हर जे लागू पड़तु होई एना बडले इमुक वानू त्यार पछी माईन और योर्सेल्फ जे छठी विभक्तिना सर्व नामोशे तो एना बडले आवसे हीज अथवा हर्स जो बोलनार पुरूस होई तो हीज आवसे बोलनार स्त्री होई तो हर्स आवसे वाकियमा माईन आईपू होई कि योर्स आईपू होई येना बडले आ बेमाथी जे लागू पड़े ये तमारे मुकी देवान त्यार पछी माई सेल्फ और योर्सेल्फ तो येना बडले इमसेल्फ अथवा हर्सेल्फ पुरूस होई तो हिमसेल्फ स्त्री होई तो हर्सेल्फ अवे आ एक वचनना सर्व नामोँ होता अवे आ बहु वचनना सर्वनाम आउसे पेला बीजा पुरूशना जिमा वी अने यू करता तरीखे आपेल होई यू बहु वचनना सर्वनाम तरीखे वपरायल होई तो येना बढ़ले इनडाइरेक्ट स्पीच मा धेय मुकी देवानू वी अथवा यू आप बे माथी कोई एक होई अटले इनडाइरेक्ट मा एना बढ़ले धेय आवे काणके पछी ए बोलनार पुरूशो होई के स्त्रीवो होई आया अलग-अलग नहीं आवे एक जाव से काणके येना माटे धेयज वपराई फे काणके ही नू भहुव चन देव ठाई, शी नू भहुवचन पण देव ठाई शे त्यार पछी अस और यू आबने कर्म विभक्तिना सर्वनाम छे एकले कर्म तरिखिए वपराई, कर्म स्थाने वपराई तो एना बदले आपड़े मुखवानू थाई देम, कांके देम एक कर्म विबक्तिनू सर्वनाम छे अवर अने योर आ सबंधक विबक्तिना सर्वनाम, तो एना बदले मुखवानू देर, ए देर सबंधक विबक्तिनू सर्वनाम छे अवर्स औन योर्स आ छठी विवक्तिना शर्वनामो एना बडले आउसे देख्ष पछी वाक्यमा अवर्स आई पूँए के योर्स आई पूँए बे माथी काई पूँए एना बडले आपड़े इन्डाइरेक्ट स्पीच माँ देवस मुखी देवानो अवर्सेल्व्स औन योर्सेल्व्स एना बडले देवसेल्वस दे माथी कोई पूँए आपड़े इन्डाइरेक्ट माँ वाक्या फेर विए त्यारे एना बडले आपड़े देमसेल्व्स मुखवानो त्यार पछी हवे आउशे क्रिया पदो मां एटले के काड मां थता फेर फारों एना माटे पन सरस्मजानों चार्ट अहीं आपेलो छे के डाइरेक्ट स्पीच मां जो आवू वर्बाई पुगोई तो एनी सामें इन्डाइरेक्ट स्पीच मां जे वर्ब मुकेलो छे इतले के डाइरेक्ट स्पीच ना वाक्या मां जो एम अथवा इज आपेलो होई तो एना बदले वर्ब मुकेलो आणके आर प्लूरल छे एवी रिते वर्ब प्लूरल छे एम अने इज सिंग्यूलर एक वचन छे तो वोज एक वचन छे एटले एम इज ना बदले वोज आर ना बदले वेर त्यार पछी वोज वेर एटले के डाइरेक्ट स्पीच मां वोज अथवा तो वेर आई पू होई तो एना बदले हेड बिन मुकेवानों सामे हेड बिन आपेलू छे एटले के वोज आपेलू होई तो वोज काटी नाकवानू एना बदले हेड बिन लखवानू एविज रीते वेर आपेलू होई तो वेर काटी एना बदले हेड बिन लखवानू त्यार पछी त्रीजू शेल विल तो एनी सामे आवशे शूड व मुकवानू विल आपेलू होई तो वुड मुकवानू हेव अपेलू होई तो पंठ हेड मुकवानू तो पंठ अबद लें हेड मुकवानू त्यार पच्छों सब्जेक्ट दू –ニोट जों प्लोस वीवन येटले वाक्य नकार हो साधा वर्तमान कार्ड नू वाक्या होई औने वाक्या नकार होई तो एमा डिड नोट के डज नोट नू उप्योग थाई करता प्रमाणे तो इन्डाइरेक्ट स्पीच मा आपड़े एक कज मुख वानू छे डू नोट आपेलू होई के डज नोट आपेलू होई एक आडी औन एना बदले आपड़े डिड नोट मुख वानू सब्जेक्ट मा काई फेर फार नहीं थाई वीवन जे आवे छे एमा काई फेर फार नहीं थाई नकारवाक्य होई एटले यहमा डीड नोट नो उप्योग थाई तो अवे इनए इन्डियर्यक मा बदलवानू थाई त्यार रेशं करवानू सब्जेक्ट मा काई फेरफार नते करवानू डीड नोट ना बदले आपड़े मुखवानू हेड नोट एटले के डीड ना बडले हेड मुखवानू नोट नोट तो एम नमज रेशे डीजो फेरफार ए थासे के डीड नोट पच्छी तियां V1 हशे आयां आपडे हेड मुख्या श्ये एटले हेड नोट पच्छी येनू V3 मुखवानू छे मानी लिख के यह गो आपेलो होई तो आयां यहनू गोँन थही जाई वां डूनोटके डजनोटमा गो आपेलो होई तो डिडनोट पचिपन गों जावे यह 있고 फेर फ़ार नहीं था यह बनने लिवण अच दर्शावेलो थे बुमन आया Testament फेर फ़ार थे ग्यो डाइरेक्ट स्पीच मां डिडनोट पछी वीवन आपेलू छे, हेडनोट पछी वीथरी आपेलू छे येनू अर्थेवो के ये वीवन जे होई येनू आपड़े वीथरी बनावी ने तियां मुखबू पड़े इटले के मुढ रूप आपेलू होई तेनू आपड़े भूत क्रुदंत नू रूप मुखबू पड़े त्यार पछी डू डज सबजेक्ट अने वीवन अवे आमा आ प्रस्नार्थ वाक्या से छे, छेले क्वेस्चन मार काई पू अवे आने आपड़े इनडायरेक्ट मा बदल ये तो नियम प्रमाणे प्रस्न वाक्या से ए विधान वाक्या बनी जाई तो अवे इनडायरेक्ट मा बदल सुत्यारे डू के डज निकडी जाशे सिद्धु सबजेक्ट थी एटले के करता थी वाक्यानी शरूवार्थासे तो सबजेक्ट पछी यहां आपड़े मुखवानू थाई वीटू आयां डायरेक्ट स्पेच मां वीवन छे आयां वीटू आवसे पन क्यारे जो वाक्या प्रश्नार्थ होई तो नकार्मा डू नोट डज नोट होई तो डीड नोट पछी पन वीवन ज मुखवानू शे आयां आपड़े डू डज नू डीड नथी करवानू डू डू डज निकडिक जासे यह आपड़े प्रश्नार्थ वाक्या विशे चर्चा करीशू त्यारे यह नियम एमा आवसे तो पछी डीड सब्जेक्ट अन्य वीवन एटले के साधा भुतकाडबनू प्रश्नार्थ वाक्या अवे यह पन तमे जे आरे इंडायरेक्ट स्पीच माँ बदल शे जो त्यारे यह प्रश्नार्थ वाक्या विधनला बनी जासे एटले के डीड निकडिक जासे वाक्या नि non recur सब्जेक्ट एटले के करता थी थासे पछी तियां आपणे हेड उमेरवानू आउसे अने हेड पछी डाइरेक्ट स्बीच माझे वी वन हतु तेनू तियां वी थ्री आउसे वी वन नू वी टू नहीं थाई पण हेड मुईको छे एटले वी थ्री थासे आनू अर्थे वो थाई के सादो वर्तमान काडवोई इसादो भुतकाड बने औने सादो भुतकाडवोई ने पूर्ण भुतकाड बने head नो उप्योगाई वो एटले पूर्ण भुदकाड थियो त्यार पची subject प्लस V1 तो indirect मा subject प्लस V2 एटले कि आँ साधो भुदकाड शे साधो वर्तमान काड़ शे direct speech मा एननो साधो भुदकाड बैनो त्यार पच्छी सब्जेक्ट प्लस V2 एटले के करता पच्छी V2 एटले के भुदकाड नो रूप आपेलू होई तो यहने इन्डाइरेक्ट स्पीच मा बदलती वक्ते आपड़े ए वाक्यने पूर्ण भुदकाड मा बदलवानू थाई एटले सब्जेक्ट पच्छी हेड उमेरवानू औने V2 ना बदले V3 मुखवानू जयारे साधा वर्तमान काडमा एटले के नौमी कोलम जेशे सब्जेक्ट प्लस V1 तो यहमा आपड़े सब्जेक्ट पच्छी V1 ना बदले V2 मुखवानू एटले के मुढ रूप ना बदले यहनू भुदकाड नो रूप यहां आपड़े इंडाइरेक्मा बदलती वगते हेड पच्छी आपड़े V3 एटले के V2 ना बदले V3 मुखवू त्यार पच्छी जो वाक्यामा केन आपेलू होई तो केन ना बदले कोड मुखवानू मे आपेलू होई तो मेना बदले माइट मुखवानू औने मस्ट निकड़ी आए जाई वाकेमा कुडे आभी जाई indirect speech मां मे निकड़ी आए एना बढले might आवे अन्ने must निकड़ी बढले head to आवे क्रियापध तो काड मा आटला फेरफारों छे एकडम सेल के फेरफारों आमा कशूजगरू नसी तमें बेचार वखत आ वीडियो ने सांभड सो एटले ओटोमेटिक तमने आ फेरफारो करता आवडी जासे त्यार पथी समय दर्शक अथवा तो स्थड दर्शक शब्दो मा थता फेरफारो तो एनू पण आयां लिस्ट आपेलो छे डाइरेक्ट स्पीच मा जे शब्दो आपेला छे एमा थी कोई पण शब्दा आपेल होई तो इन्डाइरेक्ट स्पीच मा तमें वाक्या बदलो त्यारे एनी सामे जे शब्दा आपेलो छे ए तमारे मुखवान। दाखला तरिखे वाक्या मा जो दिस आपेलो होई तो ए वाक्या ने तमें इन्डाइरेक्ट स्पीच मा बदलो त्यारे दिस काड़ी नाखवान। एना बदले एटले के दिस नी जग्या ये तमारे देट मुखवान। आप फेर फार थेक्यों। त्यार पच्छी बीजु आई पूछे दिस एटले के दिस नू बहुआ चन। अवे वाक्या मा जो दिस आपेलो होई तो एनी जग्या ये तमारे मुखवान। देट नू बहुआ चन। ये श्टर्डे आपेलो होई तो एना माटे बे शब्द आपेला शे। धा प्रिवियस डे अथवा धा डे बी फोर। आ बेमा थी तमारे कोईपण एक शब्द मुखवान। बन्ने मुखवानी जरूर न थी। त्यार पच्छी लास्ट वीक अथवा लास्ट मन्थ अथवा अथिके लास्ट ना बदले धः प्रिवियस मुखवानू अने पच्छी समाई बतावतो शब्द इना मुखिदे वान। अवध मानी ल्यों कि यां एम आइपपु होई के लास्ट अवर तो तमारे प्रिवियस अवर। लास्ट पची हेम आईपु छेके लास्ट दिवाली तो तमारे मुखवानू धा प्रिवियस दिवाली लास्ट पची कोई वार्णू नाम आइपू होई संडे मंडे काई पन के लास्ट संडे आइपू होई तो धा प्रिवियस संडे कोई मैनानु नामाई पूँ एक लास्ट जानियो आरी तो धा प्रिवियस जानियो आरी आरी ते लास्ट पछी कोई पाण के समाई दर्शक सब्दो समाई बतावता सब्दो तो पुषकड छे बदा आया लखवा शक्या नथी पण हुँ ये मौखिक तम नेकाव छो के समाई बतावता सब्दो मा कोई पन वार्नु नामावे कोई पन अंग्रेजी गुजराती मैनानु नामावे कोई पन तहेवारनु नामावे कोई पन रुतुनु नामावे आ बद्धु आवी शक्या तो लास्ट ना बदले आपड़े ध प्रिवियस मुखवानून पची जे समय दर्शक शमय बतावतो शब्दाईपो होई ये ध प्रिवियस पची मुखवानू येमा आपड़े कोई फेरफार करवानू नथी त्यार पची नमबर नव टूमोरो टूमोरो आपेलो होई तो येनी समय बे शब्दो आई पास दे नेक्स्ट डे अतवा दे फोलोविंग डे आबे माँ थी कोईपण एक मुखवानू येस्टर डे माइ बे हता आया टूमोरो माँ पन बे आपेला स्थे बे माँ थी एक मुख त्यार पच्छी next week month year तो एना बड़ले the following week month year वां last तो आया next आईबो बविश्य बतावेश तो next पच्छी कोई पन समय बतावतों सब्दोवे कोई पन वार नू नाम, कोई पन अंग्रेजी गुजराती महिना नू नाम, कोई पन तहवार नू नाम, कोई पन रुतू नू ना आपड़े याद एटलू राख पानू, के next पच्छी समय बतावतों सब्दा आये पो होई, त्यारे आपड़े फेरफार एटलो करवानू, के next ना बदले ध़ फोलोविंग मुकवानू, अने एना पच्छी जे समय बतावतों सब्दा आये पो होई, ए फेरफार कैरा वी न मुकी देवानू, समय बतावता सब्दा मा आपड़े फेरफार करवानू न थी, फेरफार फक्त next मा करवानू छे, ओमा लास्ट मा करवानू छे, त्यार पची जो अगो आपेलू होई, तो बीफोर मुकवानू, दस आपेलू होई, तो एना बदले 100 मुकवानू, आटला सम में इन डैरेक्ट मा बदलो, त्यारे एनी शामें जे शब्दों छे, एमा थी तमारे ए शब्द मुकवानू, तो आरे ते, अउत्रण चीन मा जे वाक्या आपेलू होई, एमा जे त्रण बाबतों मा फेरफार करवाना छे, सर्वनामों मा, क्रियापद मा, अने समय दर्षक के स्थड दर्षक सब्द मा, ए तमारे आ मुझब, आ लेक्चर मा तमे जे सीखिया, ए मुझब तमारे फेरफार करवाना छे, तो आटलू तमे याद राखी लियो, आटले अउत्रण चीन मा जे वाक्या आपेलू छे, एमा तमने फेरफार करता आवडिक्या, अवे अउत् चीन नी बार जे आपेलू छे, एमा केवा प्रतार ना फेरफारो थाई, एनी चर्चा आपड़े नेक्स्ट लेक्चर मा करीशू, थेंक्यू वेरी मच्चू